तो है गाईज वेल्कम बैक टू मैं चैनल वेल्कम बैक टू अधर वीडियो तो जैसा कि आज हम लोग बहुत दिन बाद निकले राइट पर चूंकि पाइक खराब हो चुका था जैसा कि आप लोग दिखाए वे थे कि ब्रेक बनाएं इसके पिछे वाला और मोबिल में तो आज आके हम लोग टाइम में लाएं और आज वीडियो सूट कर रहे हैं में जैसा कि हम लोग आज बहुत दिम बाद निकले हैं और तो गाइस जैसा कि आप लोग पता था कि 11 चर रहा की चार्खन बोटका तो इस चलती भी हम लोग का विडियो नहीं आ पारा था क्योंकि थोड़ा पढ़ना था पास-पास करना था इस लिए थोड़ा आपको त्यारी कर रहे थे पाकि अब इस खतम हो चुका है मां कि आप हम लोग पेर से चलते अभी हम लोग सुचरे है कि कुर पाड पहुंच चुके हैं और इसका हलका आगे जाके जो एक रोड में जाके में रोड से राइड लेके वही पर है स्टेसन उसका और हम लोग ही जा रहे है अभी भूंगे और यह कुरुआ चौक ते स्टेक्आ करता है प्राइड कर जारे स्टेक्आ कर समय कर और द्हुंगे तार राइड और आएड तार आंग झालिक कर दें झालिक दटारी धर है जासा आड़ कि और बहु ना है और काईज वो है यहां का रेल्वे स्टेशन हम लग बस कहुंचेने ही वाले हैं वहां और यहां का बिजली का तार तकी अब लोगता नीची है तो ट्रग और पारोगत सर्ड जाएगा और यहां का जो स्टेशन है ना बहुत मतलब अच्छा यहां का भ्यूज है ना बहुत अच्छा है त्यूंकि यहां पाहाड़ उसकटी पाहाड़ा नीचे स्ट्रेंड पागता है वहीं और गाइज यह हम लोग कर रहा तुर्वाइश्टेशन यहां इस तरह सी बना दिया है कि टिकेटिवेट नहीं करता कुछ नर्म अब और यहां का आप लोग भीवेर लिखिया है क्या ही वहारा और गाईज यह रहा पुरुआ स्टेशन और यहां पर यह सिफ बना दिया गया है इसमें टिकेट करता नहीं है पहले करता होगा कि पता नहीं लेकिन अभी दो नहीं करता है और यहां का प्लोग स्टेशन यहां का बहुत मस्त है तो गाईज आप हम लोग यहां से निकल रहे हैं क्योंकि दूप बहुत ज्यादा है और आप लोगों पता नहीं हम पता दते हैं कि दुमका में अभी लभाग 42 से 47 डिगरी से चल रहा है अब बहुत जादा गड़ में यहां पर तो उसके करनंद से हम लोग निकल रहे हैं यहां से तो जैसा कि गाईज हम लोग वहां से निकल चुके थो तो अब बहुत जादा धूप लग रहा है और हम दोब पानी भी बहुत ज्यादा प्यास लगाया है और पानी इदर मिलता नहीं है इदर ही लेना होगा तो वांकी गाइज आप मिलते हैं अगले वीडियो में अब बिकाड़ी लेके में आ रहे हैं अब आही रहे हैं कि प्यादा रहे हैं